टाइप आपका फोर कौन सा है, बहुत इंपॉर्टेंट है ये, ठीक है। जब किसी वस्तु को कम या अधिक मूल्य में जब भी बेचा जाए या खरीदा जाए, जब किसी वस्तु को कम या अधिक मूल्य में बेचा या खरीदा जाता है तो इस टाइप में हमेशा याद रखना कम या अधिक मूल्य गुणे हंड्रेड और दोनों प्रतिशतों का अंतर कर देंगे तो आपका आंसर आ जाएगा। जैसे एक क्वेश्चन है कि एक व्यक्ति अपना सामान दस प्रतिशत लाभ पर बेचता है, ठीक है, कोई एक व्यक्ति है, पहले वो कितने प्रतिशत लाभ पर बेचता है, दस प्रतिशत लाभ पर बेचता है, ठीक, कोई एक व्यक्ति है वो दस प्रतिशत लाभ पर बेचता है और आगे कह रहा है यदि वह पंद्रह प्रतिशत लाभ पर अगर बेचे तो कितने प्रतिशत लाभ पर बेचे, अगर वह पंद्रह प्रतिशत लाभ पर अगर बेचे तो उससे कितने रुपए का लाभ होगा, उसे दो सौ रुपए का लाभ हो रहा है। कितने रुपए का लाभ हो रहा है, लाभ कितने का हो रहा है, दो सौ रुपए का लाभ हो रहा है। सवाल यहीं से बना लेंगे, एकदम सिंपल सा है। कह रहा है कि एक व्यक्ति दस प्रतिशत लाभ पर किसी वस्तु को उसने बेचा, अगर वह पंद्रह प्रतिशत लाभ पर उस वस्तु को अगर बेचता है तो उसे, उसे दो सौ रुपए का क्या होगा, लाभ होगा। तो वस्तु का क्रय मूल्य बताओ भाई। अगर उसने दस प्रतिशत लाभ पर किसी को बेचा है, अगर दस प्रतिशत, अगर उसने, अगर उसी वस्तु को पंद्रह प्रतिशत लाभ पर बेचे वो, तो उसे भाई अगर कितने के बेचे, पंद्रह प्रतिशत लाभ पर बेचता है तो उसे दो सौ रुपए का लाभ मिलता है। तो वस्तु उसने कितने रुपए में खरीदी थी कि पंद्रह प्रतिशत बेचने पर दो सौ रुपए का लाभ होगा। अभी तो विक्रय मूल्य है ना प्रतिशत में। कहने का मतलब यह है कि कोई व्यक्ति अगर पंद्रह प्रतिशत लाभ पर किसी वस्तु को अगर बेचेगा तो उसे कितने रुपए में वो उस वस्तु को उसने खरीदी है, कहने का मतलब ये है, है ना। अब इसी फार्मूले पे हम रख देंगे कम या अधिक मूल्य कितना है लाभ, कम या अधिक मूल्य हमको कितना मिला है, दो सौ रुपये गुणे, है ना, कितना है हंड्रेड, और दोनों प्रतिशतों का अंतर कितना है, दोनों प्रतिशतों का अंतर कितना हो जाएगा, पाँच हो जाएगा। अब इसको काट दीजिए, यहाँ से कट जाएगा पाँच कम पाँच, पाँच दूनी दस, ठीक है, बीस आ गया। अब दो दूनी चार, है ना, तो आंसर कितना हो जाएगा आपका, तो वस्तु का जो क्रय मूल्य है वो कितना हो जाएगा, चार हजार हो जाएगा। अगर वो चार हजार रुपये में उस वस्तु को अगर बेचता है तो उसे कितने रुपए का लाभ होगा, उसे दो सौ रुपये का लाभ होगा। ठीक है, ये तो आपका पहला सवाल हो गया। दूसरा सवाल लगा के दिखाओ। चलो, महेश ने एक घड़ी दस प्रतिशत हानि पर बेचा। देखो हानि पर बेचा है, ठीक है, एकदम सिंपल सा है कि हानि कितनी है, हानि बराबर है दस प्रतिशत। ठीक, महेश ने अपनी घड़ी को या एक घड़ी को दस प्रतिशत हानि पर बेचा।
यदि वह पाँच प्रतिशत हानि पर बेचे, कितने प्रतिशत पर? अगर वह फिर हानि कितने पर बता रहा है? अगर वह पाँच प्रतिशत हानि पर उसे बेचता है तो उसे कितने रुपए का क्या होता है? उसे कितने रुपए मिलते हैं? उसे साठ रुपए अधिक मिलते हैं, है ना, साठ रुपए अधिक मिलते हैं। ठीक, सवाल फिर से सुनेंगे। कह रहा है कि मनी आ, आ, महेश ने एक घड़ी को दस प्रतिशत हानि पर बेचा, अगर वह पाँच प्रतिशत हानि पर अगर उसको बेच रहा है तो साठ रुपये उसको अधिक मिलते हैं। तो उसको कितने रुपए में उसने खरीदी थी, है ना, ये बताओ। आपको ये बताना कितने रुपए में उसने खरीदा था। एकदम सेम यही हमको क्या करना है, इसी फार्मूले को कितने रुपए यहाँ रखेंगे, कम या अधिक रुपए, साठ हुए गुणे हंड्रेड, और दोनों प्रतिशतों का अंतर कितना है, देखो दोनों प्रतिशतों का अंतर कितना है भैया, पाँच है ना, अंतर कर देंगे बस, पाँच से काट दो इसको, यहाँ पंद्रह चौको साठ, पंद्रह पचे पचहत्तर, यहाँ पर कितना आ जाएगा, पंद्रह आएगा ना यहाँ पर, है ना, पंद्रह पचे नहीं गलत हो जाएगा, पंद्रह यहाँ पाँच एक कम पाँच, पाँच दूनी दस, बारह हो जाएगा। ठीक, अब बारह एक कम बारह, तो आंसर कितना आ जाएगा, बारह सौ रुपये। ठीक है ना, बात क्लियर हो गई। तो बारह सौ रुपये उसका क्या हो जाएगा भैया, घड़ी का क्रय मूल्य हो जाएगा। ठीक, ये सवाल समझ में आ गया। एक क्वेश्चन और करो, इसको अपने मन से सभी लोग लगाएँगे। एक व्यक्ति ने अपना फर्नीचर पंद्रह प्रतिशत लाभ पर बेचा, है ना। चलिए आंसर हम सवाल लिखे दे रहे हैं, पंद्रह प्रतिशत लाभ पर उसको क्या करता है, फर्नीचर को पहले बेचता है। पंद्रह प्रतिशत लाभ पर फर्नीचर को क्या कर रहा है, बेचता है। फिर आगे लिखा हुआ है यदि दस प्रतिशत हानि पर बेचता है तो उसे कितने रुपए मिलते हैं, पाँच सौ रुपये कम मिलते हैं। अगर दस प्रतिशत उसे हानि पर अगर बेचता है तो उसे पाँच सौ रुपये जो है वो क्या होते हैं, कम मिलते हैं, कम मिले। ठीक है, उसको पाँच सौ रुपये कम मिले। तो अच्छा बताओ वस्तु का क्रय मूल्य कितना होगा, उसने कितने रुपए में खरीदी थी कि अगर दस प्रतिशत हानि पर उसे बेच रहा है किसी वस्तु को तो पाँच सौ रुपये उससे क्या है, कम मिल रहे हैं, तो कितने में खरीदी थी वस्तु को। तो यहाँ पर एकदम सिंपल सा है, एक व्यक्ति है पहले पंद्रह प्रतिशत किसी वस्तु को पंद्रह प्रतिशत लाभ पर बेच रहा है, फिर पंद्रह प्रतिशत हानि पर बेच रहा है, तो बताइए उसका क्या होगा, उसका क्रय मूल्य कितना होगा, है ना, कम या अधिक। हाँ, पहले इसको क्वेश्चन पूरा पढ़ेंगे। तो उसे कितने रुपए कम मिल रहे हैं, अगर ये ऐसा काम कर रहा है तो उसे पाँच सौ रुपये क्या है, कम मिल रहे हैं। कितने रुपए मिल रहे हैं, पाँच सौ रुपये कम मिल रहे हैं। तो अब यहाँ पर कम या अधिक मूल्य यहाँ पर रखना है, यहाँ पर कितना हो जाएगा, पाँच सौ मल्टीप्लाई हंड्रेड। और अब जब देखिए एक बार लाभ है, एक बार क्या है, हानि है, तो फिर ये वाला फार्मूला दोनों प्रतिशतों का योग कितना हो जाएगा? पंद्रह दस पच्चीस हो जाएगा। अब हमको लग रहा है कट जाएगा ये। पच्चीस इक्कम पच्चीस और पच्चीस दूना पचास, यहाँ पर कितना हो जाएगा ये? बीस हो जाएगा। और यहाँ पर कितना हो जाएगा ये? बीस दहम्मा कितना हो जाएगा? दो सौ, और एक जीरो और लगा देंगे। तो आंसर कितना आ जाएगा आपका? दो हज़ार आ जाएगा कि नहीं आ जाएगा? सही है ना? एक बार लाभ हो, एक बार हानि हो तो आप ये वाला फार्मूला लगाएँगे, ये वाला, नीचे वाला फार्मूला। एक बार लाभ, एक बार हानि होने पर, या दोनों बार लाभ होने पर ये वाला और दोनों बार हानि होने पर तब भी यही वाला आप फार्मूला लगाएँगे, ठीक है? चलो, एक क्वेश्चन लगाओ। <coughs> एक घोड़ा 10 प्रतिशत हानि की जगह 20 प्रतिशत लाभ पर बेचा जाता है। एक घोड़ा 10 प्रतिशत हानि की जगह 20 प्रतिशत लाभ पर बेचा जाता है। पहले 10 प्रतिशत का क्या है? पहले 10 प्रतिशत की हानि है और फिर 20 प्रतिशत का लाभ है। तो तीन हजार रुपये अधिक मिलते हैं, तो तीन हजार रुपये अधिक मिलते हैं। दस प्रतिशत की पहले हानि है और फिर बीस प्रतिशत का क्या है? बीस प्रतिशत का लाभ है। तो कितने रुपए उसे अधिक मिलते हैं? तीन हजार रुपये अधिक ये रुपए हो जाएँगे। बस इसी फार्मूले पे रख दीजिए। एक बार लाभ हो रहा है, एक बार हानि हो रही है किसी भी चीज़ को बेचने या खरीदने में, तो आप एकदम सिंपल से यहाँ कह सकते हैं इसी फार्मूले में आपको रख देना है, है ना। रखिए कम या अधिक मूल्य, तो कम या अधिक मूल्य कितना है? तीन हज़ार रुपये गुणे कितना मल्टीप्लाई करेंगे? हंड्रेड से, और दोनों प्रतिशतों का क्या कर देंगे हम? योग, बीस दस कितना हो जाएगा? तीस हो जाएगा। तीस कम तीस और तीस दहम्मा, तो यहाँ पर कितने हो जाएगा बताओ भैया? सौ होगा ना, सौ होगा। यहाँ पर एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा और तीस दहम्मा तीन सौ, तो इसका मतलब यहाँ पर चार जीरो हो जाएंगे, एक दो तीन चार, इकाई दहाई सैकड़ा हज़ार दस हज़ार, ठीक है। तो यहाँ पर उसका जो क्रय मूल्य कितना होगा, आंसर कितना आ जाएगा? दस हज़ार आ जाएगा। बात सही, क्लियर? चलो एक लास्ट सवाल लगाओ। राम और रहीम समान मूल्य पर एक एक गाय खरीदते हैं, ठीक है, समान मूल्य पर एक एक गाय खरीदते हैं। राम अपनी गाय बीस प्रतिशत लाभ पर और रहीम 25 प्रतिशत हानि पर बेच देता है। तो इसको डायरेक्ट सुनेंगे, बस सीधा आपको लाभ और हानि खाली सुनना है। राम अपनी गाय को 20 प्रतिशत लाभ पर और रहीम अपनी गाय को 25 प्रतिशत हानि पर बेच देता है। यदि राम रहीम से पैंतालीस सौ रुपये अधिक पाता है, यदि राम रहीम से पैंतालीस सौ रुपये अधिक पाता है, ठीक है, तो आप इसको डायरेक्ट ऐसे कह सकते हो, पहले कितना है 20 प्रतिशत लाभ है, फिर 25 प्रतिशत की हानि है। भैया 20 प्रतिशत का क्या है लाभ है और क्या है 25 प्रतिशत की क्या है आपको हानि है, ठीक, 25 प्रतिशत की हानि है, है ना। तो अगर ये ऐसा करता है राम तो उसको उससे कितने अधिक रुपए मिलते हैं, पैंतालीस सौ रुपये अधिक मिलते हैं। तो कम या अधिक मूल्य कितना है आपका पैंतालीस सौ रुपये और गुणे कितना हो जाएगा हंड्रेड और बटा दोनों का योग हो जाएगा कितना हो जाएगा ये पैंतालीस हो जाएगा, दोनों का योग कितना हो जाएगा पैंतालीस, पैंतालीस से कम पैंतालीस ये हो जाएगा, एक बार जाएगा यहाँ कितना आएगा सौ, और सौ को सौ से मल्टीप्लाई करेंगे कितना आ जाएगा दस हज़ार। ये आपका क्या हो जाएगा, यही आपका आंसर हो जाएगा, ठीक।